क्या लग रहा है मैड्रिड वालों, फाइनली कछुआ आने वाला है, हैं? देखो यार, इस प्लेयर के पीछे तुमने अपने दो ढाई सीजन बर्बाद कर दिए। इस बंदे ने तुम्हें पहले भी टोपी पहना रखी है, तब भी इसने प्री कॉन्ट्रैक्ट एग्री कर लिया था। और कल अगर लेप की रिपोर्ट्स की माने तो यहाँ पर किलियन Mbappe ने अपना फ्यूचर कमिट कर दिया है REAL MADRID के साथ। अब जैसे कि हम सबको पता है कि सीजन के एंड में Kylian Mbappe will become a free agent, तो यहाँ पर उसके बाद psg से कोई नेगोशिएशंस नहीं होंगी, कुछ नहीं होंगी, एंड then Mbappe वहां जाएगा जहां वो जाना चाहता है। और हम ये सबको पता है कि यार Mbappe already pre contract agree कर चुका था Madrid के साथ, लेकिन फिर चीजें ऐसी हुई कि काफी पॉलिटिकल एंगल इस पूरी डील में डाल दिया गया और वहां पर psg ने किलियन Mbappe को एक नया कॉन्ट्रैक्ट ऑफर किया जहां पर उनको लुक्रेटिव अमाउंट ऑफ सम मिला। उसके बाद उनको आलीशान और पावर्स दिए गए psg में, बट अल्टीमेटली वो जो एक फेरी टेल बनाने की कोशिश कर रही थी psg वो एंड होने वाली है अगर हम रिपोर्ट्स की माने तो। और यहां पर बताया जा रहा है कि अब आने वाली समर विंडो में किलियन Mbappe अपना कॉन्ट्रैक्ट साइन करेंगे अपने ड्रीम क्लब REAL MADRID के लिए। अब ये एक ऐसी साइनिंग है जो कि REAL MADRID को और La liga को वापस से अलाइव, देखो Madrid को किसी प्लेयर की जरूरत नहीं है बेसिकली यहां पर अपने आप को रेलेवेंट रखने के लिए और अपने आप को सक्सेसफुल बनाने के लिए। अगर मैं ये कहूं कि Mbappe को जरूरत है Madrid की अपनी रेलेवेंसी बनाने के लिए, अपने लिए बैलन डॉर्स वगैरह जीतने के लिए, तो इसमें गलत बात नहीं होगी। लेकिन La liga को Mbappe जैसी साइनिंग की बहुत ज्यादा जरूरत है, क्योंकि एक हाइप जो Madrid, आप बोलोगे REAL MADRid का था, Benzema, Ronaldo, Gareth Bale, Sergio Ramos की वजह से, और Barcelona का था वे Xavi, Iniesta, Neymar, Suarez and of course Lionel Messi, वो डाई डाउन हो गया। और इन दोनों क्लब्स की हाइप की वजह से जो डाई डाउन हुई है इनकी क्लब्स की हाइप, सोशल मीडिया पे बात करें हम या मैच डेज की बात करें, उसके चक्कर में La liga बिल्कुल ही, बिल, बिल्कुल ही पिछड़ गई Premier League के कंपैरिजन में। लेकिन अगर La liga को वापस से खड़ा होना है, अगर La liga को वापस से अपनी हाइप क्रिएट करनी है, तो उनको पोस्टर बॉय चाहिए वर्ल्ड फुटबॉल में। और अभी इस वक्त पे अर्लिंग हालैंड और आपके किलियन Mbappe दो सबसे बड़े पोस्टर बॉय हैं। ऑलरेडी यहां पर आप देखोगे तो लेवेंडोस्की खेल रहे हैं, बेलिंगम खेल रहे हैं, विनीशियस खेल रहे हैं, लेकिन इन दो सुपरस्टार्स की हाइप अलग ही लेवल, क्योंकि ये ऐसा माना जा रहा है कि लंबे टाइम तक बैलन डॉर के लिए कंपीट करेंगे। अब देखो आज मुकाबला है Madrid वर्सेस एटलेटिको का, जिसको हम अभी थोड़ी देर में कवर करेंगे। लेकिन उससे पहले भाई Barcelona फैंस यार, कल तो मतलब मैंने भी नोटिस किया, कल तो मैंने भी देखा कि हाँ भाई La liga में रेफरिंग का जो लेवल है ना बड़ा ही वाहियात है। अब देखो रफा आपके मरीन ने, जो भी उनका नाम है आपके एलावेस के डिफेंडर का, उन्होंने अपनी फोटो डाल दी कि विक्टर रोक ने मेरे ऊपर ये चैलेंज किया था, इस वजह से उनको दूसरा येलो कार्ड मिला है। मैं वापस से बोलूंगा, फोटोज मैनिपुलेटिव हो ना हो, लेकिन गेम में ऐसी चोट किसी भी मोमेंट पे लग सकती है। ऐसा नहीं है कि उसके वितोर रोक के जो टैकल था बेसिकली जिसके ऊपर उसको सेकेंड येलो दिया गया, उसकी वजह से वो चीज़ हुई है। पहली बात तो आपको ये माननी पड़ेगी जो सेकंड येलो मिला है, किसी तौर पे दूर दूर तक किसी तौर पे वो सेकंड येलो डिजर्व नहीं करता था। एंड ये ब्लेटेंट चीटिंग है, आप बोलोगे ब्लेटेंट बायसनेस बोलोगे या फ्रॉड बोल लो आप बेसिकली, ये La liga के referees कर रहे हैं और ये काफी अब ओपन में आता जा रहा है। अगर Premier League में ऐसा कोई इंसिडेंट होता है जहां पर एक येलो कार्ड दिया जाता है टैकल के चक्कर में, not decent के चक्कर में, dissent it depends on the referee, उसको आप रेफर नहीं कर सकते वीएआर पे, लेकिन अगर टैकल पर सेकंड येलो दिया जा रहा है तो वीएआर कॉल ली जाती है कंफर्म करने के लिए कि जो सेंडिंग ऑफ हो रही है वो लेजिट है नहीं है। लेकिन कल के फिक्सचर में जब अलावेस के अगेंस्ट वो सेकंड येलो वितोर रोक को दिया गया, किसी भी तौर पर आपके वीएआर को इन्वॉल्व नहीं किया गया। मैं वैसे देखो ज्यादा आप बोलो कि referees के ऊपर इतने ओपिनियंस देता नहीं हूँ La liga के, लेकिन कल जो हुआ है डेफिनेटली वो एक आप बोलोगे ब्लेटेंट चीटिंग थी। किसी भी तौर पर वो yellow card second yellow deserve नहीं करते थे वितोर रोक। लेकिन अगर Barcelona की परफॉर्मेंस की बात की जाए तो बहुत सारे पॉजिटिव्स थे कल के मैच में देखने के लिए, जैसे कि अब आपने कल क्रिस्टेंसन को डाला सीडीएम पोजीशन पे, जिसकी वजह से फ्रेंकी और गुंडोगन को थोड़ा ऊपर खेलने का मौका मिला। अब जितना ज्यादा आप गुंडोगन को इन्वॉल्व करोगे ना फाइनल थर्ड में अटैकिंग फ्रंट पे, उतना ज्यादा आपकी टीम बेहतर फुटबॉल खेलती दिखेगी। मैन सिटी में गुंडोगन इसीलिए ज्यादा इफेक्टिव थे क्योंकि उनको फ्रीडम मिलती थी ऊपर खेलने की, और इसीलिए जो भी मैन सिटी के इंपॉर्टेंट गेम्स होते थे उसमें आप बोलोगे कि गुंडोगन की परफॉर्मेंस ही डिफरेंस मेकर बनती थी। चाहे आप एफए कप फाइनल की बात करो अगेंस्ट यूनाइटेड, या फिर आप जितने भी उनके लीग डिसाइडर्स रहे हैं उन मैचेस की अगर बात करो, Gundogan has always been the point of difference. और कल जो जो गोल स्कोर किया ना गुंडोगन में, मतलब वो मूवमेंट उनका ऑफ द बॉल वो दिखाता है कि एक वर्ल्ड क्लास प्लेयर का की जो सोच होती है, गेम रीड करने का जो एक नजरिया होता है, वो क्यों एक एवरेज फुटबॉलर से अलग है। पेद्री के पास बॉल थी, he was making a straight run into the channel, लेकिन उसने देखा कि फार पोस्ट पे अगर पेड्री यहां से बॉल डिंग करता है, मेरे पास फार पोस्ट पे अटेम्प्ट लेने का मौका बनेगा, और उसने तुरंत अपना जो मूवमेंट ऑफ डायरेक्शन था वो चेंज किया and he went to the far post and बिल्कुल पैर पे रख दी बॉल। थोड़ी सी जरूर आउट ऑफ कंट्रोल हुई थी, बॉल थोड़ा दूर निकल गई थी, लेकिन वो जो फिनिश की है गुंडोगन ने, that was top notch. And then again वो जो पहला गोल स्कोर हुआ उस पर भी गुंडोगन का ही असिस्ट था, that was a brilliant control by Lewandowski, और फिर उसके ऊपर उन्होंने बहुत ही ब्यूटीफुली डिंग किया। उसके बाद Vitor Roque again second consecutive game, एक यंगस्टर, एक टीनेजर आपकी अटैकिंग लाइन में इतना इजीली इनहेरिट हो रहा है और अपना दूसरा गोल लीग का स्कोर कर रहा है, which tells you a lot के भाई ठीक है, अब यहां पर ना वितोर रोक अपने आप को वितोर रोक धीरे धीरे करके सेटल इन कर रहे हैं। और वो जो गोल स्कोर हुआ है, ऐसे गोल्स की जरूरत है अभी Barcelona को। जितने भी गोल्स अभी Barcelona के प्लेयर्स अभी स्कोर करते हैं ना, वो टेक ऑन्स लेंगे, वो डुअल्स कंप्लीट करेंगे, ठीक है ना, उसके बाद वो फिनिश करते हैं। लेकिन ये जो डर्टी गोल्स होते हैं, ये जो टैपेंस होते हैं, इन गोल्स की जरूरत है अभी Barcelona को। और जब तक ये गोल्स निकल कर नहीं आएंगे तब तक बेसिकली Barcelona अपना जो लेवल ऑफ परफॉर्मेंस है वो अप नहीं कर पाए, क्योंकि हर मैच में ब्यूटीफुल फुटबॉल खेलोगे आप या ऐसे स्क्रीमर स्कोर कर दोगे या फिर क्रिएटिव साइड पे गोल स्कोर करोगे, पॉसिबल नहीं होता। Madrid इसीलिए सक्सेसफुल रहती है हर साल, क्योंकि उनको हर हर आप देखोगे हर मैच में कुछ ऐसे चीप गोल स्कोर करने वाले प्लेयर्स मिल जाते हैं, और यहां पर ये एक पार्ट जो है वो मिसिंग है। डिफेंस से बात करूं, डेफिनेटली भाई कल जूल्स कुंडे की परफॉर्मेंस उतनी शार्प नहीं थी फर्स्ट हाफ में। He was losing a lot of aerial battles, और कहीं ना कहीं उसकी वजह से वो लगातार एल्वेस को मौका मिल रहा था कि वो उनको चैलेंज कर पा रहे थे लॉन्ग बॉल्स पर, क्रॉस पर, और वहां कहीं ना कहीं डील नहीं कर पा रही थी। सेकेंड हाफ में आपने देखा उन्होंने फोर्ट को डाला, एंड then Hector fort के आने के बाद उन्होंने वो रजिस्टर किया असिस्ट अपना तीसरे गोल के लिए। थोड़ा प्रोएक्टिव दिखी Barcelona, फाइनल थर्ड में जाते में थोड़ा और प्लेयर्स इन्वॉल्व होने शुरू हुए। मिडफील्ड क्रिस्टनसन के होने से थोड़ी बैलेंस शुरू में जरूर क्रिस्टनसन थोड़ा सा अनकंफर्टेबल लग रहे थे उस पोजीशन में खेलते हुए, लेकिन जैसे जैसे गेम आगे बढ़ा वैसे वैसे क्रिस्टनसन की परफॉर्मेंस और निकलती चली आई। अब देखो इस वक्त पर Barcelona ने अपना काम कर दिया है। अगर आज के मैच में let's say कि REAL Madrid पॉइंट्स ड्रॉप करती है तो ये Barcelona के लिए बहुत अच्छी एक न्यूज होगी, क्योंकि उनके और अभी Madrid के बीच में सात पॉइंट का फासला है, जहां पर Madrid के पास अभी एक गेम इन हैंड है जो आज रात में वो खेलेंगे एटलेटिको के अगेंस्ट Madrid derby में। लेकिन यहां पर अगर मैं एटलेटिको अगर आज का मैच हरा देती है तो भी यहां पर Barcelona के पास अभी इस टाइटल रेस में रहने का मौका है। It's not like कि टाइटल रेस एकदम से ओवर हो चुकी है, अभी बहुत मुकाबले बाकी हैं, इंजरीज हो ही जा रही हैं प्लेयर्स को, तो उस बीच में अगर let's say कि जिरोना अपना मोमेंटम ड्रॉप करती है या Madrid अपना मोमेंटम ड्रॉप करती है और Barcelona ऐसे ही अगर मैचेस निकालती जाती है तो वो उस आप बोलोगे ब्रैकेट में अपने आप को ढूंढ सकते हैं अराउंड गेम वीक 33 34 अगर सिचुएशन ऐसी रही तो। बट यस डेफिनेटली वापस अगर हम परफॉर्मेंस पे आए, I think कुबासी और आपके अगर आप बोलोगे हेक्टर फोर्ट, दो यंगस्टर्स, और इसीलिए देखो Barcelona की सक्सेस में ला मासिया का इतना ज्यादा इन्वॉल्वमेंट रहता है। और ये बात पहली बार हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं कि एक फुटबॉल क्लब जिसकी पूरी आप बोलोगे जो सक्सेस स्टोरी रही है वो अपनी अकेडमी पे बेस्ड रही है, तो उसमें जब अकेडमी से ऐसे प्लेयर्स निकल कर आते हैं जो कि फर्स्ट टीम के एक्सपीरियंस के बिना यहाँ पर इतनी अच्छी परफॉर्मेंस ड्रॉप कर पा रहे हैं, वो दिखाता है भाई कि किस तरीके से आप अपने प्लेयर्स को डेवलप कर पे करके और बिना इन्वेस्टमेंट किए भी अपनी टीम जो है बेटर तरीके से बिल्ड कर सकते हो। और उसका प्राइम एग्जाम्पल अभी अगर दूं ना तो वो है लामिन यमाल। वो जो तीसरा गोल आया है बेसिकली जो आपके आ, स्कोर किया है आपके वित, वितोर रोक ने, उस गोल पर अगर आप देखोगे यहां पर, या या अगर मैं बात करूं यहां पर उस पूरे अटैक में अगर आप इन्वॉल्वमेंट देखोगे ना तो आपको पता चलेगा कि वो जो हाफ टर्न लिया था लमीन यमाल ने, वहां से पूरा बिल्डअप शुरू हुआ और पूरे मैच में यहां पर 16 साल का लड़का उस राइट विंग पे डोमिनेट करे जा रहा है, डोमिनेट करे जा रहा है। And he is just 16 years old. The the best part about Lamine Yamal is कि जब आज से 6 साल के बाद अपने एम्बापेस को, अपने अर्लिंग हालैंड्स को देखोगे ना, जब वो 28 और 30 हिट करेंगे, वहां पर 29-30 की एज के आसपास जब वो लोग होंगे, तब आपका 2030 में जाते में Lamine Yamal will only be 22। तो उसके पास तो अभी अपनी आधी से ज्यादा फुटबॉलिंग करियर सामने रखी हुई है। लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है Barcelona के लिए कि वो लमीन यमाल को किस तरीके से यूज करते हैं। It's very unfortunate कि एक 16 साल के बच्चे को यहाँ पर नब्बे नब्बे मिनट खेलने खेलने पड़ रहे हैं वीक इन वीक आउट, क्योंकि उनके जो दूसरे राइट विंगर हैं वो इंजर्ड है और उनके जो दूसरे ऑप्शंस भी हैं विंग के तौर पर वो दोनों ही कल अनअवेलेबल थे। चाहे आप जाओ फिलिक्स की बात करो या फिर फेरान टोरेस की बात करो। होपफुली आने वाले मैचेस में यहाँ पर लमीन यमाल के ऊपर इतना प्रेशर नहीं दिया जाएगा। बट डेफिनेटली अगर हम बात करें कल की Barcelona की ओवरऑल परफॉर्मेंस की, कल टेन मैन जाने के बावजूद यहाँ पर Barcelona ने वो वियरियल वाली गलती नहीं की और गेम को सी थ्रू कर लिया एंड तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स निकाले हैं उन्होंने। बट यहां पर अगर हम आज होने वाली Madrid derby की बात करें तो देखो इस मुकाबले में जाते में डेफिनेटली प्रेशर होगा मैड्रिड के ऊपर। क्यों? क्योंकि इस सीजन में मैड्रिड एटलेटिको से तीन बार टकरा चुकी है और उन तीन मुकाबलों में मैड्रिड को दो बारी हार का मुंह देखना पड़ा है। एक मुकाबला जब वो जीते थे, वो जीते थे कोपा डेल रे में, लेकिन Copa del Rey sorry Super Copa de Espana में, और एटलेटिको ने जब उनका सामना किया कोपा डेल रे में तो उन्होंने मैड्रिड को कोपा डेल रे से बाहर भेज दिया। इस वक्त पे Atletico is at the brink of completing a league double over at आपके REAL MADRID. तो यहां पर अब आप सबको पता है एटलेटिको इस बार बिल्कुल अलग ब्रांड ऑफ फुटबॉल खेल रही है। They are not sitting back and hitting them on the counter, वो अटैक कर रहे हैं। वो उनका अगर हम बिल्डअप देखेंगे तो काफी स्मूथ है और इसी इसी पूरी आप बोलोगे बिल्डअप परफॉर्मेंस की वजह से अभी यहां पर टाइटल हंट से एटलेटिको एकदम दूर नहीं हुई है। They are still alive in Copa America, oh sorry Copa del Rey, they are still alive in UCL and definitely यहां पर आप बोलोगे La liga चार्ज के लिए भी अभी तैयार बैठे हुए हैं। अगर आज let's say कि एटलेटिको अपना मैच जीत जाती है और मैड्रिड यहां पर अपना गेम हारती है, ये जो हेड टू हेड फिक्चर है, सिक्स पॉइंटर गेम है ये, तो जो डिफरेंस है बिटवीन एटलेटिको मैड्रिड एंड यहां पर आपकी REAL MADRID, तो वो सिर्फ सात पॉइंट का रह जाएगा। और फिर Barcelona और एटलेटिको Madrid मैड्रिड से सिर्फ सात पॉइंट के फासले बैठी होंगी। और फिर उसके बाद आने वाले गेम्स में अगर मैड्रिड एक आधा गेम में पॉइंट्स ड्रॉप करती है और लगातार ये दोनों क्लब्स अगर मैच जीतते हैं तो कहीं ना कहीं इस बार की जो La liga फाइट है वो काफी इंटरेस्टिंग हो जाएगी, क्योंकि जिरोना तेईस गेम वीक में जाते में भी अभी तक अगर आप बोलोगे तो अपना गार्ड ड्रॉप नहीं कर रही है। तो डेफिनेटली यहां पर प्रेशर बना हुआ है मैड्रिड के ऊपर भी, वो अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं एक आधा गेम में लूज परफॉर्मेंसेस ड्रॉप करना।
बट यहाँ पर डेफिनेटली बड़े मैच के बड़े प्लेयर्स की अगर हम बात करें, Vinicius Junior loves playing against Atletico Madrid. Bellingham का सीजन जिस तरीके से चल रहा है वो अपने आप में एक एग्जाम्पल सेट कर चुके हैं, बैलेंडोर के कंटेंडर भी हैं इस साल। और यहाँ पर जिस तरह की लेवल आप बोलो कि जिस तरह का एक हाइप चल रहा है ना मैड्रिड के अराउंड, वो ट्रेबल तो नहीं बट वापस से यूरोपियन ड्रीम चेस कर रहे हैं, जो दो साल पहले उन्होंने कार्लो एंचेलोटी के साथ ही किया था यूरोपियन डबल करके, वो इस साल भी पूरा कर सकते हैं। बट डेफिनेटली यहाँ पर इतना आसान नहीं होगा एटलेटिको के अगेंस्ट उनका मैच जीतना। Madrid is a brilliant counter attacking team, but so is आपके एटलेटिको मैड्रिड। और एटलेटिको सेट पीसेस पर बहुत ब्रिलियंट है, वो दोनों तीनों फिक्चर्स में बता चुके हैं कितना ज़्यादा वो अटैक कर सकते हैं मैड्रिड को काउंटर्स पे, कितना ज़्यादा एक्सपोज कर सकते हैं उनकी डिफेंस लाइन को जब बात आती है आपके एरियल डुअल्स वगैरह की। डेफिनेटली यार मैड्रिड अभी यहाँ पर इंजरी इशू फेस कर रही है, रूडिगर नहीं होंगे तो वो काफ़ी बड़ा एक उनके लिए सेटबैक है। But then again Madrid have got enough quality to basically defend themselves and defeat Atletico at their own home turf, क्योंकि ये मुकाबला आपके, आप बोलोगे एटलेटिको के होम पर नहीं है, REAL MADRID के सैंटियागो बर्नाब्यू के ऊपर है, तो प्रेशर डेफिनेटली होगा एटलेटिको के ऊपर। बट डिएगो सिमियोनी जानते हैं कैसे बड़े क्लब्स के अगेंस्ट विक्ट्रीज निकाली जाती हैं, तो होपफुली आज हमें एक एंटरटेनिंग गेम देखने को मिलेगा और इस गेम का हम वॉच अलोंग डेफिनेटली करेंगे। मैड्रिड फैंस एक्साइटेड हैं Mbappe की न्यूज से, प्लस अगर आज मुकाबला जीत जाते हैं तो भाई एक ही दिन के अंदर दो दो बड़ी न्यूज उनको मिल जाएंगी, दो बड़ी खुशखबरी मिल जाएंगी। Barcelona फैंस नाखुश होंगे वो जो डिसीजन उनके अगेंस्ट गया वितोर रोक के लिए, जो सेकंड ईयर उनको मिला, but they will be very happy with the performance they saw last night against Alaves. अच्छी ब्रिलियंट आप बोलोगे सेकंड हाफ परफॉर्मेंस थी यहाँ पर Barcelona की। फर्स्ट हाफ में डेफिनेटली थोड़े क्लमजी लग रहे थे, थोड़े से कंप्लेसेंट लग रहे थे, बट ओवरऑल परफॉर्मेंस काफी बढ़िया थी। लेकिन आपके लिए कल का मैन ऑफ द मैच कौन था और यहाँ पर आपको क्या लगता है कि Barcelona सीजन में कहां फिनिश कर सकती है, और जाते जाते क्या शावी यहां पर Barcelona को वाकई में एक बार वापस से La liga के कंटेंशन में लाके खड़ा कर सकते हैं या नहीं, और आज के मैच का एटलेटिको वर्सेस मैड्रिड के मुकाबले में विनर कौन होगा वो बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में। ऐसे और वीडियोस के लिए make sure that you subscribe and इसी के साथ मैं आपसे लेता हूं अलविदा, मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye, take care, sayonara.